जारकन में सिपाही भड़ती परिक्षा में फिजिकल टेस्ट के दोरान करीब 11 अभियर्तियों की मौत के मामने से हड़कम मचा हुआ है अलग-अलग जिले में इन अभियर्तियों की दोरने के दोरान मौत हो गई थी लेकिन अभी तक हेमन्त सरकार के तरफ से मौावजे का एलान नहीं किया गया है जिन अभ्यर्तियों की मौत हुई है उनके परिवार वालों को भी अभी तक छारकन सरकार की तरफ से किसी भी तरह की कोई राहत देने की बात नहीं की गई है जिसके कारण अभ्यर्तियों के परिजनों में गुस्सा और बढ़ता जा रहा है आपको बता दे कि एक्साइस कॉंस्टेबल भर्ती के लिए 22 अगस से राची, गिरीहीट, हजारीबाग, पलामू, पूर्वी सेंभूम और साहिब गंजिलों के साथ केंद्रों पर अभ्यर्तियों के फिजिकल टेस्ट शुरू हुए थे होमकर ने बीजेपी यूथ विंग के आरोपो पर सफाई देते हुए कहा कि सभी केंद्रों पर चिकेटसा दल, दवाएं, एंबूलेंस, मोबाइल, सोचाले और पीने के पानी सहित पर्याप्त ववश्थाएं सुनिक्षित की गई पुलिस के अनुसार फिजिकल टेस्ट के लिए 30 अगस्त तक 1,27,772 अव्यर्थी उपस्तित हुए, उनमें से 48,023 सफल हुए वहीं हजारी बाग में अपने बेटे को खोने वाले पिता मेडिया से बार्थ करते हुए बताते हैं कि महेश कुमार महतो मेरा चोटा बेटा था, मेरे दो बेटे हैं, आज मेरे बेटे का क्रिया करम चल रहा है, मेरे बेटे की अभी तक पोस्मार्टन रिपोर्ट नहीं मिली है मित्रिलाल महतों ने जार्खन सरकार से गौहार लगाई है कि हम गरी परिवार से हैं मेरे बेटे की मौत का मुआफ़ला कर रख दिया है घरवालों के आंसूत हमने का नाम नहीं ले रहे हैं अब तक उन्हें सरकार के तरफ से कोई भी राहत नहीं मिली है